हेलो दोस्तों, जय हिंद जय भारत। कैसे हैं आप लोग, लिखिएगा। दोस्तों, इस वीडियो में बताया गया है हमारे भारत देश के दुश्मन मुल्क खास तौर से पाकिस्तान बहुत कोशिश कर रहा है कि भारत के दोस्त मुल्क भारत से अलग हो जाएं, लेकिन जब इरादे सच्चे हों, नेक होते हैं और साथ ही साथ कई ताकतों के साथ होते हैं तो दुश्मन केवल सोच सकता है, कुछ कर नहीं सकता। आइए सुनते हैं पाकिस्तान मूल के ही दो पत्रकारों जो अब कनाडा और लंदन में रहते हैं, तारिक गोरा साहब और हमीद बसानी से, कि कैसी बेइज्जती हुई SRI LANKA से इमरान खान की। मेरे दोस्तों, अगर कंटेंट अच्छा लगे तो Amrit's Voice Channel को लाइक करिएगा, Subscribe करिएगा, Share करिएगा।
से तो SRI LANKA पहले ही डसा हुआ है। चीन को तो SRI LANKA ने पहले ही बड़ी मुश्किल से वहाँ से निकाला था अमेरिकन की मदद से।
Thank you.
अब SRI LANKA अगर फिर चीन को अंदर आने देता है इमरान खान की वजह से या अपनी मजबूरियों की वजह से, तो फिर वो पाकिस्तान का हाल भी पेश नज़र रखे। लेकिन SRI LANKA के दौरा के मौका पर जो अहम बात थी, इससे पहले कहा जा रहा था कि इमरान खान पार्लियामेंट में ख़िताब करेंगे, फिर SRI LANKA की सरकार ने बताया कि वो ख़िताब नहीं करने वाले और क़यास आराइयाँ की गई कि चूँकि ख़दशा होता है इमरान खान ने हर जगह कश्मीर का ज़िक्र करना होता है और SRI LANKA कश्मीर का ज़िक्र पार्लियामेंट में करना अफोर्ड नहीं करता, भारत के साथ बहरहाल उसके मरासम हैं और बहुत सारा कारोबार भी और बहुत सारा कल्चर भी भारत से मुश्तरक है। इसके साथ साथ SRI LANKA में बहुत आ, महीनों से ये बहस भी चली आ रही थी कि जो मुस्लिम्स वहाँ पर ख़ास तौर पर कोरोना की वजह से आ, जिनकी अमवात हो रही हैं, उनको हम दफनाने नहीं देंगे, उनको क्रीमेट करेंगे, जिस पर SRI LANKA की हुकूमत पर एक दबाव था। अल्टीमेटली SRI LANKA की हुकूमत ने पिछले महीने आमादगी का इजहार किया। इस पर भी इमरान खान ने ट्वीट किया था कि मुझे बहुत खुशी हुई है कि SRI LANKA ने इस पर हामी भरी कि उनको दफन होने दिया जाए। ये सारी बातें आज के थर्ड ओपिनियन का हिस्सा हैं और थर्ड ओपिनियन की रूह रवां जनाब बैरिस्टर हमीद बशानी साहब मेरे साथ जुड़े हुए हैं। बशानी साहब, इमरान खान पाकिस्तान के वज़ीर आज़म SRI LANKA पहुंच गए।
और ये क्लियर था कि अगर इमरान खान साहब जो है ना वो पार्लियामेंट से ख़िताब करेंगे तो वो फिर मसला कश्मीर पर भी बात करेंगे। एक आपने देखा होगा रिसेंट रिफ्लेक्शन रिसेंट इलेक्शन में हुआ है, वो सिंध की हूँ तीन सीटें हों या पंजाब की सीटें हों, और उसने उसकी वजह से जो ड्रामा अनफोल्ड हुआ धांधली का और बॉक्स चोरी करने का और ये सारा, तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनकी जो पॉपुलैरिटी थी वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से जो है वो डैमेज हुई है। तो वो अगर दौरा करते हैं किसी फ़ॉरेन कंट्री का आफ्टर वन ईयर और कश्मीर के हवाले से उन्होंने इस कदर बड़े बड़े दावे किए हुए हैं और वहाँ की पार्लियामेंट से ख़िताब करते हैं और वहाँ कश्मीर का जिक्र नहीं करते, तो ज़ाहिर है कि होम फ्रंट पे और ये जो पॉपुलैरिटी फ्रंट है इस पे उनको बहुत बड़ा धचका लगता है। लिहाजा उन्होंने बात तो करनी थी। एक ये कोई बैनुल अक़वामी जो वेटिकन सिटी की तरह का कोई सिस्टम नहीं ये चला रहे हैं कि एक मुल्क में वो इलेक्ट हो गए तो अब जाके पूरी दुनिया में मुसलमानों का कोई इशू है तो उसको वो इस्लामोफोबिया की एक आड़ में जो है वो उठाना शुरू हो जाए। पहली बात यह है कि अगर ये वाक़या इतनी बड़ी को हमदर्दी इस्लाम के साथ है या मुसलमानों के साथ है तो उसमें तो ये तो सिर्फ श्रीलंकन ने ये किया है कि भाई एक हंगामी हालात हैं, इसमें आप लाशें दफन करें, जो कि इंटरनेशनली हुआ है कई मुल्कों में। बहुत सारे मुल्क जो थे उन्होंने इनकार कर दिया था लाशें हैंड ओवर करने में। और आपको याद है बहुत सारी अरब कंट्रीज़ ने ये काम किया था कि उन्होंने बहुत सारी लाशें लोगों की जो गैर मुल्की थे मुसलमान इंक्लूडिंग पाकिस्तानी, उन्होंने <coughs> इनकार किया, लाशें नहीं दी और उनको खुद जो है वो गुमनाम तरीके से जो है गुमनाम जगहों पे दफन कर दिया। तो ये एक हंगामी हालात हैं, is not a normal situation. इसमें लोग जो है वो इस तरह की चीज़ों पे कंप्रोमाइज़ करते हैं फॉर जो है वो greater good of the community और पूरी बरादरी के। This is not about एक मुल्क और दूसरा मुल्क, पहली बात ये है। तो इसमें कोई इस्लामोफोबिया या इस टाइप की कोई चीज़ सिवाय इसके कि बंदा अपने दिमाग के, के अंदर मौजूद भरी हुई जो वो नफ़रत है और वो इस्लाम के पर्दों में और इस्लाम की पुड़ियों में लपेटी हुई है उसका इज़हार करे। वरना आप मुझे ये बताएं कि चीन में गुज़श्ता पाँच साल से पूरी दुनिया क्या पीट रही है कि ये मुसलमान यहाँ तो छोड़ें, उनको दफन कहाँ करना है, वो जिंदे उठा के उनको दफन कर रहे हैं तह खानों में,
और उनकी औरतों के साथ रेप होता है
रेप कर रहे हैं, टॉर्चर कर रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं, पूरी रिपोर्ट्स हैं।
और ये जिक्र नहीं करते इमरान खान साहब, वहाँ इस्लामोफोबिया की बात नहीं आती।
एग्जैक्टली। हाँ, तो इस पे उनका इस ना ये इस्लामोफोबिया उनको नज़र आता है, ना कोई इस्लाम की खिदमत और ना अपनी पापाइयत जो है उनकी जागती है। यही बात रोहिंग्या में भी तकरीबन यही बात है। रोहिंग्या को भी उन्होंने उस तरीके से जो है उस पर भी बात नहीं की, या for that purpose other countries में भी जहाँ कहीं भी इस तरह के मसाइल हैं। तो ये जो इस तरह की चीज़ें हैं ये नेगेटिव और मालिशियस जिसको आप कहते हैं ना, उनकी इंटेंशन उसका इज़हार होता था। और ज़ाहिर है कि एक मेज़बान मुल्क में जब जाके इन दो इश्यूज़ पे बात करेंगे, SRI LANKA जैसे एक स्मॉल कंट्री जो ऑलरेडी एक बहुत बड़े टेरर और खौफ और एथनिक किस्म की रिफ्ट और एक पूरे हिस्टोरिकल उस प्रोसेस से गुजर के तो अब वो एक बेहतर रास्ते पे चल पड़ी है, तो why they would take that risk. आप उनका टाइम ख़राब करेंगे मैंने कश्मीर का किस्सा छेड़ना है या जो है मुसलमानों का, हम भी दोनों हैं, मैं कश्मीरी भी और मुसलमान भी हूँ, दोनों से मुझे पहली हमदर्दी है naturally first and then next. लेकिन अगर मैं ये पागलों की तरह उठ के शुरू हो जाऊँ, जिसका मतलब हमदर्दी के बजाय दुश्मनी है, वो कहते हैं ना जो बेवकूफ़ दुश्मन होता है, अकल अकल बेवकूफ़ जो दोस्त है उससे अक्लमंद दुश्मन अच्छा है। वो इसलिए कहते हैं कि बेवकूफ़ दोस्त हमेशा गलत बात टाइम पे गलत बात करेगा और उससे आपकी हमदर्दी करने की कोशिश करेगा तो उससे आपको नुकसान होगा। ये कोई मजाक हो गई, कुछ SRI LANKA को आपने ख़रीदा हुआ है या कोई इस तरह की आपका ताल्लुक आपने दिया क्या है कि वो चंद हथियार जो आउटडेटेड किस्म के बेच दिए थे मुशर्रफ के ज़माने में, या इस तरह की गन है जो कोई ख़रीदता नहीं था, तो वो दे के तो अब आप ये समझ रहे हैं कि हम SRI LANKA को इस हद तक जो है वो यूज़ कर सकते हैं अपने एजेंडे के लिए। यानी ये पॉजिटिविटी से हट के बहुत दूर की एक जो है ना, मैं इसको बात समझता हूँ। दूसरी तरफ आप चीन और SRI LANKA की रिलेशनशिप देखें तो मैं समझता हूँ कि SRI LANKA ने रिसेंटली ये सारी जो इनके दरमियान मिस हैप्स हुए हैं, उसके बाद इंडिया और चीन के दरमियान एक बैलेंस जो है वो कायम कर दिया है। पहले ये था कि उन्होंने वो जो पोर्ट दे दिया था कर्ज़ों के इवज़, मुझे उसका नाम मुश्किल सा है, याद नहीं आ रहा इस वक्त, उस पोर्ट की वजह से एक मिसअंडरस्टैंडिंग जो है वो आ गई थी, चूँकि इंडिया के लिए ये एक इरिटेटिंग फैक्टर था, क्योंकि उस इलाके में या उस पानी में अगर कोई इस तरह का पोर्ट आप चीन के हवाले कर रहे हैं और इस तरह की चीज़, तो ज़ाहिर है कि उस पर इंडिया की रिजर्वेशन समझ में आने वाली बात है। तो उसके बाद उन्होंने मेरे ख्याल में बहुत सारे ऐसे इकदाम किए जिसमें उन्होंने इंडिया को ये पैगाम देने की कोशिश की कि चीन के साथ हमारा जो भी कोई मंसूबा है या जो भी काम चल रहा है वो इंडिया की कीमत पे नहीं है, नंबर वन। और दूसरा ये है कि ख़ुद SRI LANKA के अंदर ज़ाहिर है कोई एक हुकूमत ही हर चीज़ की जो है वो डिसीजन मेकर नहीं है, वहाँ पे अवाम भी हैं, मीडिया भी है, डिफरेंट कॉन्फ्लिक्टिंग इंटरेस्ट वाले लोग हैं और ऐसे ग्रुप हैं या पार्टियाँ हैं जो ज़ाहिर है कि फ़ॉरेन अफेयर्स के हवाले से अपना उनका एक इनपुट है। तो उन्होंने भी ज़ाहिर है इस पे जो वन वे किस्म का चीन के साथ उनका चल रहा था SRI LANKA का, और जो कर्ज़ों के हवाले से वो एक अनफेयर किस्म की डील में जा रहे थे, उसको क्रिटिसाइज़ करके उन्होंने रोका। तो फ़िलहाल मैं नहीं समझता कि इस तरह की कोई चीज़ है चीन और SRI LANKA के दरमियान जिसमें पैगाम रसानी की ज़रूरत पड़े, और ना ही कोई इस तरह की चीज़ है इस वक्त के इंडिया को जब उन्होंने जब ये डिक्लेयर कर दिया कि इंडिया फर्स्ट है जी हमारी इंटरनेशनल रिलेशनशिप में या इस तरह की ट्रेड और दूसरे उसमें, तो उसके बाद इंडिया के हवाले से भी कोई वो नहीं है। तो SRI LANKA एक बेहतर पोजीशन में इस वक्त बैठा हुआ।
जी, आपने कहा कि वो आ, असल में आ, इनका क्लेम तो बहुत बड़ा बड़ा होता है, लेकिन अमली तौर पर इनकी रेलेवेंसी कम से कम होती चली जा रही है। ये बात वाकई दुरुस्त आपने कही। बशीर साहब, इस्लामोफोबिया के हवाले से आपने अभी पीछे कहा कि पाकिस्तान की एक तरह से ये कोशिश होती है कि वो इस्लामोफोबिया की आवाज़ उठाने वाला, जैसे कोई क्रिश्चियन पपाइयत होती है, इसी तरह इस्लाम की पपाइयत में वो कोई अपना नाम कमा सके। लेकिन वही जब चीन की बात होती है, कनाडा की पार्लियामेंट ने कल ही वीगर मुसलमानों के साथ होने वाले जुल्म सितम के बारे में एक बहुत बड़ी जो है बिल पास किया है। मोशन पेश हुई 266 वोटों के साथ, यानी अक्सरियत के साथ वो मोशन पास हुआ कि वो जीनोसाइड है और वो जुल्म है, ये कनाडा में हो रहा है। लेकिन इमरान खान साहब जो इस्लामोफोबिया का सबसे ज़्यादा नाम लेते हैं, वो आफ्टर ऑल इस तरफ क्यों नहीं आते?
यह अब देखें, पाकिस्तान की ये हमेशा से पॉलिसी रही है कि वो इस तरह के इश्यूज़ को कैश कराने में, आप गुज़श्ता पचास साठ साल सत्तर साल की पॉलिटिक्स देखें शुरू से लेके ही, कि मसलन कोल्ड वार के दौरान पाकिस्तान का मसला जो है वो ना सरमायादारी थी और ना सोशलिज्म था। जो कोल्ड वार असल लड़ाई जो है वो सरमायादारी वर्सेस सोशलिज्म थी। लेकिन आप देखें कि वो किस तरह जो मिलिट्री जर्नल हैं वो बीच में घुस गए कि जी हमारा तो इसमें बहुत बड़ा रोल है, और इस हद तक घुस गए कि इवन अभी लास्ट वीक में वो मिस्र के हवाले से देख रहा था कि इन्होंने मिस्र की जंग में भी मिस्र के ख़िलाफ़ जो है वेस्ट के साथ मिलके जंग में शामिल हो गए। इस मिसाल को मैं इसलिए दे रहा हूँ, सामने रख रहा हूँ कि देखें ये क्या था कि उनको उसमें अपना फ़ायदा नज़र आ रहा था कि किस तरह हम जो है इस मामले में मुदाखलत करके तो वेस्ट को अपने पीछे खड़े कर सकते हैं, और फिर उसके ज़रिए जो है उनके जहन में ये था कि हम अपने जो दीगर महाज़ हैं जैसे इंडिया है या दूसरे <coughs> ममालिक के साथ उनकी जो <coughs> टेंशन है उससे जो है हम इसके फ़ायदा उठाएंगे, जो कि अल्टीमेटली हुआ नहीं। यानी ये उनकी बड़ी कोशिश रही लेकिन अल्टीमेटली वो कोई फ़ायदा उठा नहीं सके। इसी तरह ये मुसलमानों के हवाले से इस्लामोफोबिया तो एक इंटरनेशनल इशू तो है, तो इसमें वो देख रहे हैं कि वो एक पॉपुलैरिटी गेन कर रहे हैं जी। फ्रांस में भी दो लाख मुसलमान है या किसी मुल्क में चार लाख मुसलमान है तो उसकी हमदर्दियाँ गेन कर रहे हैं, हालांकि जो फ्रांस का मुसलमान है उसका क्या लेना देना है पाकिस्तानियों के साथ। ये जो मराकश के अलजायर के लोग हैं, नॉर्थ अमेरिकन्स या अरब लोग जो फ्रेंच स्पीकिंग लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, हमसे कोई सौ साल आगे हैं वो हर एतबार से, उनको क्या ज़रूरत है कि वो जाके पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर को अपना स्पोक पर्सन बनाएंगे जी कि आपकी पार्लियामेंट फ्रांस को धमकी दे कि तुम ये कर दो वरना हम ये कर देंगे। एक आदमी उनको वहाँ पहचानता नहीं। जो लोग फ्रांस की ये डेमोग्राफी वहाँ की ये जो सिचुएशन समझते हैं, जो रिलीजियसली मोटिवेटेड ग्रुप्स हैं या जो रिलीजियस बेस्ड पे जो ये जो टेंशन चल रही है, उसका कोई लेना देना ही बर सगीर की सियासत से नहीं है। वो नॉर्थ अमेरिकन और अरब सियासत है और फ्रेंच जो एक्स कॉलोनीज़ हैं उस हवाले से एक पीछे से हिस्टोरिकली एक चीज़ चली आ रही है। वो लोग एक ज़ुबान बोलते हैं, एक दूसरे को कल्चर समझते हैं, एक दूसरे के साथ उनकी लड़ाई है पीछे से एक लंबे अरसे से। उसके बीच में जाके हमारे खड़े हो जाते हैं जी दस बीस आदमी कि हमने जी चर्च पे हमला कर दिया और हमने जी किसी राहगीर को मार दिया और प्राइम मिनिस्टर साहब निकल के आ जाते हैं जी हमारी पार्लियामेंट बिल पास करेगी और मैं इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ ट्वीट करूँगा। तो दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट, जिसका दूसरा मतलब ये है कि आपसे अपने मसाइल तो हल होते नहीं। मुल्क के अंदर जो है आप दिन ब दिन जो है वो गुर्बत, बेरोज़गारी, जहालत और तबाही की दलदल में धंसते जा रहे हैं। उसका आपके पास सवाए जाली फार्मूले पेश करने के और जाली डेटें देने के कोई तरीका है नहीं। और आप चले हैं जी फ्रांस के अंदर मुसलमानों को प्रोटेक्ट करने के लिए, जो दुनिया का एक तरक्की याफ्ता तरीन और थाट्स और फ्रीडम्स और इन चीज़ों के हवाले से दुनिया का लीडिंग जो है एक मुल्क रहा है। तो ये बदकिस्मती नहीं तो और क्या है। अपने मदरसों में देखें बच्चों के साथ वहाँ मौलवी क्या कर रहे हैं, तो वो बच्चे मुसलमान नहीं हैं। आपने कभी उस मौलवी के ख़िलाफ़ करारदाद पेश की है किसी पार्लियामेंट में या कोई ट्वीट किया है? तो ये हालत है इनकी, ये तो बहुत बड़ा मजाक है जनाब, इस पर क्या बात करे कोई।
जी बशाई साहब, एक और बात जो मीडिया में रिपोर्ट हो रही है, चूँकि वो जो मुसलमानों का चाहे दुनिया में कहीं भी रहते हो एक ख्याल होता है कि वो उम्मा का हिस्सा हैं हाथों के, तो SRI LANKA में भी ये एक सिचुएशन है। हालांकि अगर श्रीलंकन मुसलमान भी गौर करें तो वो उम्मा का हिस्सा पता नहीं बाद में बनते हैं, पहले तो वो श्रीलंकन है। तो ये जो एक जनरल मुस्लिम एटीट्यूड है वो जो उम्मा कार्ड के हवाले से, और उसको फिर पाकिस्तान ने सबसे ज़्यादा मतलब इसको एक्सप्लॉइट किया हुआ है और इमरान खान बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, तो इसका क्या हल है?
इसका हल जनाब यही है कि ये सबसे पहले इनको ये एजुकेशन का प्रोसेस है कि लोग इनसे पाकिस्तान में जो मुसलमान हैं वो पहले अपने बारे में सवाल करें कि एक अगर नॉर्थ अफ्रीकन कोई मुसलमान है मराकश का या अलजायर का, तो उसको अगर फ्रांस के किसी अमल से कोई शिकवा है तो आपकी पार्लियामेंट और ट्विटर अकाउंट्स और सारे जो हैं वो फ़ौरन यकज़बां होके बाहर आ जाते हैं। तो हमारे जो मसाइल हैं यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर बतौर मुसलमान, उसके बारे में आप हमें बताएं कि उसके बारे में आपका क्या ख्याल है। रहा सवाल उम्मा का मसला सर, तो उम्मा का तो आप बेशक इस पर कहें कि लोग फील करते हैं, I don't think कि लोग इस तरह की कोई चीज़ फील करते हैं जी। ये उम्मा का जो ड्रामा है, इसका ये जो एक बहुत बड़ा गुब्बारा है, इससे हवा निकले बहुत मुद्दत हो गई है। आप पूरी इस्लामिक हिस्ट्री देखें, असल प्रॉब्लम ये था कि पाकिस्तान के अंदर चूँकि प्रेस पे सेंसर था, ये बड़ी बड़ी स्टोरियाँ, मसलन ये अभी जो इन्होंने शाह महमूद कुरैशी ने जो है ना मिस्र का दौरा किया, तो उसमें जो सबसे बड़ा एक बर्निंग सवाल उठा वो ये था कि पाकिस्तान ने मिस्र पे जो हमला हुआ था उसमें क्यों हिस्सा लिया, एज ए मिलिट्री पाकिस्तान ने जो उसमें हिस्सा लिया, तो उसके जवाब उसका अगर आप आज भी पाकिस्तान के लोगों का सर्वा सर्वे करें तो आपको 97 परसेंट लोगों को पता ही नहीं कि कोई इस तरह की बात हुई थी कि पाकिस्तान ने मिस्र पे हमला कर दिया था वेस्ट की ईमा पे या उसका एतादी बन के। इसी तरह आप अगर पाकिस्तान का सर्वे करें तो 98 परसेंट लोगों को ये पता ही नहीं कि पाकिस्तान ने जनरल ज़ियाउल हक की फ़ौजी क़यादत में जो है वो फ़लस्तीनियों को का कत्लेआम किया था वो ब्लैक सितंबर के हवाले से। नौजवानों को तो खैर पते का सवाल ही नहीं, मतलब मैं पिछली नस्ल की बात करता हूँ। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान इस मामले में हमेशा एक डबल स्पीक का शिकार रहा। एक तरफ उम्मा और उम्मा और उम्मा, उसकी वजह यह थी कि चंद जो अरब गल्फ़ स्टेट्स और अरब कंट्रीज़ अमीर थी और उम्मा उम्मा के चक्कर में उनको वहाँ से जो है वो अपने मतलब की जो मतलूबा इमदाद थी या कर्ज़े थे या तेल था, डेफरल प्राइसेस पे वो मिल जाता था। और दूसरी तरफ वो अपने लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए उनकी जो रियल हकीकत में जो लाइफ है और जो मसाइल हैं उसके लिए वो एक बड़ा कॉन्सेप्ट दे रहे थे कि हम कोई दुनिया के साथ जो है वो जुड़े हुए हैं। तो इसलिए वो बाद में जब ये चीज़ें एक्सपोज होना शुरू हुई, मीडिया आज़ाद होना शुरू हुआ, जो मुतबादल ज़राए हैं मीडिया के, तो ये चीज़ें अब बिल्कुल क्लियर हो गई हैं। मैं समझता हूँ कि Imran Khan is the last person जो गवर्नमेंट्स के हवाले से कि जो ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन जिस तरीके से उसको भी इतनी बड़ी ज़िल्लत और रिसवाई का सामना करना पड़ा कश्मीर इशू पे उम्मा का तसव्वुर लेके, और जिस तरीके से सऊदी अरबिया समेत ये गल्फ़ स्टेट्स ने और दूसरी कंट्रीज़ ने उनको रिजेक्ट किया इस मसले पे, मैं समझता हूँ कि उसके बाद ये बात करना बड़ी जो है वो दिल गुर्दे की बात है और ये हर आदमी नहीं कर सकता। ये बड़ी मतलब शर्मिंदगी की बात है कि फिर आदमी वही बात जो है वो दोबारा दोहराए।
आखिर में बशानी साहब इसको कंक्लूड कीजिए ये बताते हुए कि आप समझते हैं कि ये दौरा बिल्कुल ही फेलियर दौरा है या इसके कोई ना कोई पॉजिटिव रिजल्ट्स भी हैं।
हम्म, इसका बिल्कुल एक एक पॉजिटिव रिजल्ट है सिर्फ कि जी साउथ एशियन कंट्री है तो अपने रीजन की कोई कंट्री हो या उस इलाके का कोई मुल्क हो तो उसके साथ ताल्लुकात बनाना या उसके साथ उठना बैठना या उसके साथ आना जाना जो है is always a positive thing, क्योंकि ताल्लुकात हमेशा शुरू ही अपने ख़ित्ते से होते हैं, फिर उसके बाद जो बाहर के उसमें जाते हैं। लेकिन अगर आप दौरे को जैसा कि अखबारात और टीवी पे देखेंगे ख़ात्मे के बाद कि इंतहाई कामयाबी से किया, तो इंतहाई कामयाबी का जो दावा है वो बहुत बड़ा झूठा होगा, चूँकि दौरे का एक मकसद भी पूरा नहीं हुआ। जो उनके मकासद थे, एक तो ये है कि हम पार्लियामेंट से ख़िताब करके तो मामलात उठाएंगे, ख्वाह वो मुसलमानों का है या कश्मीरियों का है या जो भी है, और दूसरा ये है कि इस हवाले से हम ख़ित्ते में एक लॉबिंग करेंगे और हम ये शो करेंगे कि ख़ित्ते के अंदर हमारा असर रसूख है। तो वो तो श्रीलंकन ने उनको बहुत ज़्यादा महदूद कर दिया जी, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से मुलाकातें कैंसिल करने से लेके तमाम इवेंट कैंसिल करने से लेके तो सिवाय एक ज़ियाफ़त के बाकी कोई काम उन्होंने वहाँ किया नहीं। तो फिर अगर आप उसको कामयाब दौरा कहें तो ये तो सत्तर साल से हम यही लफ्ज़ देख रहे हैं कि जी को दौरा बड़ा कामयाब रहा है।
बहुत शुक्रिया बशानी साहब, आपने खुल के अपने नुक्ता नज़र को बयान किया आज के थर्ड ओपिनियन में।